दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। पंजाब सरकार ने फिल्म अभिनेता सोनू सूद को कोरोना वैक्सीनेशन कार्यक्रम का एम्बेसडर नियुक्त किया है। कल सोनू सूद ने पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह से मुलाकात की थी, जिसके एक दिन बाद सीएम अमरिंदर सिंह ने सोनू सूद को अपना एम्बेसडर बनाए जाने की घोषणा की। बता दें कि पंजाब में वर्तमान में दो लाख उनहत्तर हजार सात सौ तैंतीस एक्टिव कोरोना केस हैं, जबकि सात हजार चार सौ अड़तालीस लोग अब तक जान गंवा चुके हैं। इस बीच कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर पंजाब राज्य काफी पिछड़ा हुआ है। सोनू सूद लॉकडाउन में प्रवासियों के मसीहा बनकर उभरे हैं। माना जा रहा है कि उनके आह्वान पर पंजाब में कोरोना टीकाकरण के प्रति जागरूकता बढ़ेगी। बिहार पुलिस के एसएचओ अश्विनी कुमार की बेटी ने अपने पिता की मौत को लेकर सीबीआई जांच की मांग की है। अश्विनी कुमार किशनगंज पुलिस थाने के सीनियर पुलिस अफसर थे। 10 अप्रैल को बाइक चोरों का पीछा करते हुए वे बंगाल की सीमा में घुस गए थे, जहां मुठभेड़ में चोरों ने उनकी जान ले ली। इस खबर को सुनने के बाद अश्विनी कुमार की मां को ऐसा सदमा लगा कि उनकी भी मौत हो गई। फिलहाल पुलिस अफसर के परिजनों ने इस कार्रवाई के दौरान साथ रहे पुलिसकर्मियों की भूमिका पर भी सवाल खड़े किए हैं कि आखिर वे अपने अफसर को अकेले छोड़कर क्यों पीछे भाग आए। दिवंगत अफसर की बेटी ने अपने पिता की मौत को साजिश बताते हुए कहा है कि इसकी सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए। उत्तराखंड में कोरोना के कारण हालात ज्यादा ठीक नहीं है। ऐसे में वहां कुंभ की भीड़ ने नई मुसीबत पैदा कर दी है। शाही स्नान के दिन उत्तराखंड में हर की पौड़ी पर जिस तरह साधुओं का सैलाब उमड़ा, उसने कोरोना रोकने के सभी नियम निर्देशों की धज्जियां उड़ाकर रख दी हैं। दरअसल कुंभ में शाही स्नान के दौरान एक साथ हजारों संत और लाखों श्रद्धालु घाटों पर आ पहुंचे। बताया जा रहा है कि यहाँ के दर्जन भर संत कोरोना से प्रभावित हैं, फिर भी संक्रमण का ध्यान नहीं रखा गया। इसे लेकर जहां विरोधी दल कांग्रेस उत्तराखंड सरकार पर हमलावर है, वहीं सोशल मीडिया पर सवाल उठ रहे हैं कि जब भीड़ के कारण तबलीगी जमात पर बैन लग सकता है तो कुंभ मेले पर बैन क्यों नहीं। देश में दोबारा कहर बनकर लौटे कोरोना को लेकर संपूर्ण लॉकडाउन की संभावना प्रबल हो गई है। महाराष्ट्र समेत कई राज्यों की स्थिति काफी खराब है। ऐसे में महाराष्ट्र सरकार फिर लॉकडाउन लगाने का मन बना रही है। इस बीच शिवसेना सांसद संजय राउत ने मोदी सरकार पर हमला बोला है। संजय राउत ने कहा कि पीएम देश में फिर लॉकडाउन लगाएंगे जब बंगाल के चुनाव पूरे हो जाएंगे। राउत का यह बयान इसलिए अहम है क्योंकि वहां चुनावी रैलियों में लाखों लोग जमा हो रहे हैं, लेकिन वहां कोरोना प्रतिबंधों को लेकर कोई निर्देश नहीं दिया जा रहा। जम्मू कश्मीर के सभी सरकारी स्कूलों में अब तिरंगा झंडा लहराता दिखेगा। इसके साथ ही तिरंगे झंडे के रंग का साइन बोर्ड भी नजर आएगा। स्कूल शिक्षा विभाग ने जम्मू और कश्मीर शिक्षा निदेशालय को सभी जिलों में ऐसी व्यवस्था लागू करने का निर्देश दिया है। इस आदेश के तहत सभी स्कूलों की दीवारों का रंग तिरंगे झंडे की तरह दिखेगा। स्कूलों की ऊंची इमारतों पर भी तिरंगा लहराता दिखेगा। जम्मू के स्कूल शिक्षा निदेशालय ने सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को इस पर तत्काल अमल करने को कहा है। नए फरमान को कट्टरवादी सोच पर राष्ट्रवादी सोच को प्रोत्साहन देने का जरिया माना जा रहा है।
सुप्रीम कोर्ट ने आज यूपी के शिया वक्फ बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष सैयद वसीम रिजवी की रिट याचिका को खारिज करते हुए पचास हजार की पेनाल्टी लगाई है। वसीम रिजवी ने याचिका दाखिल कर पवित्र कुरान की कथित 26 आयतें हटाने की अपील की थी। सर्वोच्च अदालत में जस्टिस आर एफ नरीमन की अध्यक्षता वाली पीठ ने रिट याचिका को यह कहते हुए खारिज कर दिया कि यह एक बिल्कुल मूर्खतापूर्ण रिट याचिका है। कोर्ट ने याचिकाकर्ता पर पचास हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। रिजवी ने याचिका में कहा था कि कथित 26 आयतों से कट्टरवादी सोच पैदा होती है जो आतंकवाद को बढ़ावा देती है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया। अमेरिका के मैरीलैंड स्टेट की लोकल गवर्नमेंट ने भारत के आध्यात्मिक प्रतीक चिन्ह स्वस्तिक पर प्रतिबंध लगाने का विधेयक पास कर दिया। इसे लेकर अमेरिका के एक बड़े हिंदू संगठन हिंदू अमेरिका फाउंडेशन ने विरोध जताया है। स्वस्तिक हिंदुओं का एक पवित्र प्रतीक चिन्ह है जिसे पर्व त्योहारों पर उकेरा जाता है। संगठन के अनुसार हाउस ऑफ डेलीगेट्स के इस बिल के जरिए कपड़ों, किताबों, स्कूल और ऐसी अन्य जगहों पर स्वास्तिक के इस्तेमाल को बैन करने की बात कही है। हिंदू अमेरिका फाउंडेशन ने बिल वापस लेने की मांग की है। महाराष्ट्र में 24 घंटे के भीतर तिरसठ हजार से अधिक कोरोना केस सामने आए हैं, जबकि 400 लोगों की मौत हो गई है। सरकार का मानना है कि यदि कोरोना ऐसा ही बेलगाम रहा तो दो दिनों का वीकेंड लॉकडाउन संपूर्ण लॉकडाउन में बदल सकता है। सूत्रों की माने तो राज्य सरकार 15 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच संपूर्ण लॉकडाउन लगा सकती है। बढ़ते मरीज और तेजी से घट रही हॉस्पिटलों के बेड और वेंटिलेटर चिंता बढ़ा रहे हैं, जिसे देखते हुए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने संकेत दिया है कि 14 अप्रैल के बाद इस पर निर्णय लिया जा सकता है। दरअसल राज्य में 30 अप्रैल तक वीकेंड लॉकडाउन है, जबकि बाकी दिनों में सख्त पाबंदियों के साथ लॉकडाउन चल रहा है। मुंबई के उपनगर नवी मुंबई और पनवेल में कोरोना की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। हालत यह है कि सीरियस हो रहे कोरोना मरीजों के लिए वेंटिलेटर और बेड कम पड़ने लगे हैं। वेंटिलेटर और ऑक्सीजन बेड के लिए मरीज वेटिंग में है। ऐसे में भयानक हो रहे कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए नवी मुंबई मनपा आयुक्त अभिजीत बांगर इंतजामों में जुटे हैं। आयुक्त ने आज आरोग्य सुविधाओं का जायजा लेने के बाद भरोसा दिलाया कि मनपा के पास पर्याप्त ऑक्सीजन भंडार उपलब्ध है। अधिक इमरजेंसी के लिए 20 दिनों का अतिरिक्त ऑक्सीजन भंडार उपलब्ध होने की भी जानकारी दी है। इस दौरान कंटेनमेंट जोन में नियम भंग करने वाले सात सोसाइटियों के खिलाफ भी कार्रवाई की गई है। बीजेपी के वरिष्ठ नेता किरीट सोमैया ने आज पनवेल में कोरोना उपचार इंतजामों का जायजा लिया। उन्होंने उप जिला अस्पताल में आरोग्य सुविधाएं और कोविड नियंत्रण के लिए मनपा प्रशासन द्वारा उपलब्ध कराई जा रही सेवा सुविधाओं की भी जानकारी ली। दरअसल नवी मुंबई की तरह पनवेल में भी कोरोना का कहर बरपने लगा है। हर दिन 500 से अधिक केस सामने आ रहे हैं। यहाँ न दवाएं हैं, न वैक्सीन बची और न ही अस्पतालों में बेड खाली हैं। इस पर किरीट सोमैया ने मनपा आयुक्त से तत्काल जरूरी उपाय करने की अपील की है।
महाराष्ट्र में दसवीं बोर्ड की परीक्षाएं अब अप्रैल की बजाय जून में होंगी। वहीं बारहवीं के बोर्ड एग्जाम्स मई महीने के आखिर में होंगे। आज महाराष्ट्र के शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ ने छात्रों से वर्चुअल संवाद साधते हुए बोर्ड परीक्षाओं को लेकर यह जानकारी साझा की। उन्होंने कहा कि राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच छात्रों की सुरक्षा पहली प्राथमिकता है, इसलिए राज्य सरकार ने फैसला किया है कि दसवीं बोर्ड परीक्षा जून में जबकि बारहवीं की परीक्षा मई माह के अंत में होगी। हालांकि शिक्षा मंत्री ने इन परीक्षाओं की तारीख नहीं बताया है। उन्होंने कहा कि जल्द ही छात्रों को नई परीक्षा तिथियों की जानकारी दी जाएगी। दरअसल बोर्ड की परीक्षाएं इसी महीने की 23 तारीख से होने वाली थी, जिसे फिलहाल टाल दिया गया है। आज के बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन दूसरी खबरों के लिए देखते रहिए TV1 India. नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।